आप सभी इस वक्त बात करेंगे दोस्तों यहाँ पर आलोक इंडस्ट्री के बारे में। इस कंपनी के आज Q2 के रिजल्ट आ चुके हैं दोस्तों और इसका असर स्टॉक के प्राइस पर कैसे देखने को मिलेगा वो यहाँ पर हम डिस्कस करेंगे। अंडरस्टैंडिंग जरूर करना, चाहे दोस्तों कोई भी कंपनी हो, कंपनी के रिजल्ट का असर उसके प्राइस पर ज़रूर देखने को मिलता है शेयर के। और यहाँ पर आपको बताना चाहूँगा कि आलोक इंडस्ट्री ने प्रॉफिट कमाया या लॉस आपको ज़रूर समझना पड़ेगा, क्योंकि आपको पता होगा पिछली बार जब इसने लॉस कमाया था तो 10% के करीब का लोअर सर्किट इसने दिखाया था। तो इसलिए देखना ज़रूरी है और आपको पता भी करना ज़रूरी है दोस्तों कि कंपनी कैसे परफॉर्म करेगी, वो भी मैं आपको बताऊंगा। जैसे कि आलोक इंडस्ट्री में दोस्तों आज ज़बरदस्त तरीके से तेज़ी देखने को मिली स्टॉक में और यहाँ पर देखिए बड़े निवेशक ने भी अच्छा माल उठाया है। यहाँ पर आपको नज़र भी आएगा, पूरी तरीके से देख सकते हैं दोस्तों, जो रिजल्ट का होप था कि पॉजिटिव में आएगा बोलकर इसमें तेज़ी देखने को मिली। और यहाँ पर देखिए बाद में ट्रेडर लोगों ने प्रॉफिट बुकिंग भी इसमें की है, ये भी नज़र आता है। खास कर कर कह दो तो यहाँ पर रिजल्ट की डेट जैसे अनाउंस हो गई तब से ही इसमें पॉजिटिव मूवमेंट देखने को मिल रहे थे और स्टॉक परफॉर्म भी वैसे कर रहा था। 5 दिनों में देखिए इसने 10% का रिटर्न दिया, जो अपना लेवल था 24 और 22 रुपए का, वो तोड़कर 26-27 तक आया है स्टॉक। अभी आगे कैसे रहेगा वो भी मैं आपको बताऊंगा। जैसे वॉल्यूम है दोस्तों उसको भी हम देख लेते हैं अभी कैसा चल रहा है वॉल्यूम का परसेंटेज, इसमें अभी क्या हो रहा है। तो देखिए 18 अक्टूबर को इसमें आपको नजर आएगा 40% के वॉल्यूम की ग्रोथ है। बोल तो इसमें देखिए पूरी तरीके से 1 करोड़ 40 लाख के करीब दोस्तों क्वांटिटी खरीदी गई। इतनी बड़ी क्वांटिटी किस वजह से, तो कंपनी में यहाँ पर ग्रोथ होने वाली इस वजह से दोस्तों खरीदी जा रही है। तो कंपनी एबिलिटी वाली है, यहाँ पर आप देख सकते हैं। अभी यहाँ पर हम बात करेंगे दोस्तों इसके रिजल्ट के बारे में, कंपनी के रिजल्ट कैसे रहे और कंपनी ने कितना शानदार परफॉर्मेंस किया वो मैं आपको बताऊंगा, क्योंकि रिजल्ट से ही पता चलता है ना कंपनी आगे कैसे परफॉर्म करेगी और आने वाला जो यहाँ पर स्टॉक का परफॉर्मेंस है वो भी हमें यही देखकर बता देता है। यहाँ पर दोस्तों आलोक इंडस्ट्री की पीडीएफ आ चुकी है और यहाँ पर आपको बताना चाहूँगा कंपनी ने डिविडेंड से रिलेटेड कोई अनाउंसमेंट नहीं की है। ये पहले मुझे लगता है बता देना चाहिए आपको। क्या होता है बहुत से लोगों को ये तो रहता है कि हमारे पास क्वांटिटी अच्छी है तो हमें डिविडेंड मिलेगा क्या, कोई डिविडेंड आया है क्या, तो कंपनी ने डिविडेंड नहीं दिया। बट इसके रिजल्ट की बात करें उससे पहले मैं ये भी दिखाना चाहूँगा कंपनी के पास जो इंडस्ट्रीज है वो देख सकते हैं, इनके पास सब्सिडी कंपनीज बहुत सारी है। बोल तो कंपनी के पास जो अपना बिजनेस एक्सपांड करने के लिए और इम्प्रूवमेंट करने के लिए अच्छे कंपनीज अवेलेबल है। जैसे इसके रिजल्ट दोस्तों ये सभी फिगर्स इन करोड़ में है, ये ज़रूर याद रखना। इन्होंने यहाँ पर नीचे मेंशन किया है, ऊपर नहीं देखने को मिलता है। ये देखिए यहाँ पर मेंशन किया है, इन सभी ये जो फिगर्स के अंदर की जो डिटेल होती है जैसे नंबर देखने को मिलते हैं वो सभी इन करोड़ में है। ये देखिए यहाँ पर टोटल इनकम की पहले बात कर लेते हैं, कंपनी ने कैसे परफॉर्मेंस किया क्वार्टरली और ईयरली बेसिस पर वो मैं आपको बताऊंगा। ये देखिए दोस्तों पिछले साल कंपनी ने यहाँ पर नजर आएगा 783 जो यहाँ पर करोड़ों का दोस्तों इनकम कमाया था, यहाँ पर देख सकते हो बढ़कर कितना हुआ है 1878 यहाँ पर करोड़ में। अब यहाँ पर नेक्स्ट लेवल पर बात करें क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पर, जो ये जून महीने के पिछले क्वार्टर 1 के रिजल्ट और ये क्वार्टर 2 के रिजल्ट है। पिछले महीने में जो पिछले रिजल्ट में 1228 जो यहाँ पर करोड़ का कंपनी का दोस्तों जो इनकम था कंपनी का वो बढ़कर कितना हुआ है 1878 करोड़। तो यहाँ पर कंपनी का रेवेन्यू अच्छा परफॉर्मेंस में देखने को मिलता है। अभी यहाँ पर डायरेक्टली दोस्तों कंपनी के प्रॉफिट की बात करें तो पिछले साल यहाँ पर याद रखना, पिछले साल कंपनी ने जो कमाई की थी, जो यहाँ पर हम प्रॉफिट की बात करें वो यहाँ पर आप देख सकते हैं कितनी थी दोस्तों 4442 जो एक करोड़ में थी, वो अभी यहाँ पर हमें माइनस में देखने को मिल रही है। जैसे आपको बताना चाहूँगा ये ईयरली बेसिस की बात हो रही है पिछले साल सितंबर महीने में 2020 की। और ये देखिए इस बार क्या हो गया कंपनी को 74.25 जो लैक्स का दोस्तों एक करोड़ में है फिगर, 74 करोड़ की बात हो रही है, इतना लॉस इसने दर्ज किया। But quarter on quarter basis पर जो 92 करोड़ का लॉस कंपनी को हुआ था पिछले साल, जो पिछले क्वार्टर में कहूँगा, अंडरस्टैंडिंग करना, पिछले क्वार्टर में, ये पिछले क्वार्टर का है और पिछले साल का प्रॉफिट है। अभी इस साल जो यहाँ पर आपको कहूँगा 2021 की बात हो रही है, उसके क्वार्टर 1 के रिजल्ट जब लगे थे तब कंपनी ने 92 करोड़ का लॉस किया था। और ये क्वार्टर 2 के रिजल्ट अभी लगे ना, उसमें कंपनी ने 74 का यहाँ पर करोड़ का लॉस दर्ज किया है। तो ये बात आप समझ सकते हैं दोस्तों। और यहाँ पर हम जैसे टोटल कंप्रेसिव इनकम की बात करें उसमें भी नजर आएगा आपको कि कंपनी ने इस बार लॉस दर्ज किया है, वो भी यहाँ पर कंपैरिजन में आपको नजर आएगा। ये पिछले साल 2000 यहाँ पर 20 का ईयरली बेसिस पर, ये 2021 का इस सितंबर मंथ के रिजल्ट है और ये क्वार्टरली रिजल्ट है। तो क्वार्टर में यहाँ पर कंपनी का थोड़ा इंप्रूवमेंट देखने को मिला है, कंपनी ने इस बार लॉस कम किया पिछले बार से, बट ईयरली बेसिस पर कंपनी अभी भी लॉस में नजर आती है। इसका अर्निंग पर शेयर यहाँ पर माइनस होते हुए नजर आए, थोड़ा यहाँ पर आपको कहूँगा निगेटिव है, यहाँ पर आप जरूर देख सकते हैं कंपनी लॉस में ही है, इसलिए अर्निंग पर शेयर भी उसका लॉस में ही देखने को मिलेगा। तो I hope, मुझे लगता है कि डिटेल समझ चुके हैं, इसलिए इस स्टॉक में आपको गिरावट देखने को मिल सकती है या अंडरस्टैंडिंग कर कर चलना आलोक इंडस्ट्री में। Thank you so much.